हेलो एवरीवन, ये मिक्स Question Answer जो चल रहे हैं उसकी सीरीज़ 8 है। इसमें मैंने ये photosynthesis और रेस्पिरेशन की जो एक मतलब इसके अंदर एक साइकिल है, केमी ऑस्मोटिक हाइपोथेसिस, ये photosynthesis में है। इसमें दो क्वेश्चन डाले हैं, एक तो केमी ऑस्मोटिक हाइपोथेसिस और दूसरा डाला है what is amphibolic pathway of respiration. तो ये केमी ऑस्मोटिक हाइपोथेसिस क्या है? देखो, साइक्लिक फोटोफॉस्फोरिलेशन, photosynthesis की नॉन साइक्लिक फोटोफॉस्फोरिलेशन, और उसमें जो एटीपी का प्रोडक्शन होता है वो किस तरीके से होता है, मतलब एटीपी का प्रोडक्शन कहाँ हो रहा है, कैसे हो रहा है, वो किस पर बेस्ड है, ये कहलाती है chemiosmotic theory. Chemiosmotic theory given by Peter Mitchell, scientist का नाम है पीटर मिटकेल। और एक बार क्वेश्चन ये भी आया हुआ है कि what is the importance of proton gradient, मतलब क्या है प्रोटॉन ग्रेडियंट। देखो, इसमें जो क्लोरोप्लास्ट का स्ट्रक्चर जब तुम पढ़ते हो तो क्लोरोप्लास्ट के स्ट्रक्चर में मैनी मेम्ब्रेनस ये स्ट्रक्चर्स होते हैं, तो इनको एक को बोलते हैं थाइलेकॉइड और थाइलेकॉइड के ग्रुप को बोलते हैं ग्रेनम। थाइलेकॉइड के ग्रुप को क्या बोलोगे? ग्रेनम। तो यहाँ पर जो प्रोसेस है, ये जो मैंने डायग्राम शो किया हुआ है केवल एक थाइलेकॉइड का, मतलब सिंगल का है ये। ये थाइलेकॉइड की मेम्ब्रेन, ये ल्यूमन ऑफ थाइलेकॉइड, क्लोरोप्लास्ट का नहीं, पूरे का नहीं, ये ल्यूमन ऑफ थाइलेकॉइड। और क्यों? क्योंकि thylakoid is the structural and functional, ये NEET का क्वेश्चन है, thylakoid is the structural and functional unit of chloroplast. तो इसके पास यहाँ पर पी सिक्स एट्टी, ये P seven hundred, P six eighty का मतलब पी एस सेकेंड और ये पी एस वन। तो सबसे पहले जो लाइट फोटॉन्स हैं, ये लाइट के फोटॉन्स जब पी एस सेकेंड इसको एब्जॉर्ब करता है तो यहाँ पर इनसे निकले, मतलब यहाँ से जो इलेक्ट्रॉन होंगे वो पी क्यू, पी क्यू एक इसके अंदर जैसे बहुत सारे यहाँ पर पिगमेंट है, प्लास्टोसाइनिन है, फेरिडॉक्सिन है, तो इसी तरीके से पी क्यू प्लास्टोक्यूनॉन होता है, वो बाहर स्ट्रोमा से एच आयन को लेगा और एच आयन को लेकर इसका रिडक्शन होगा और ये बनाएगा पी क्यू एच टू, जिसका रिडक्शन होता है फिर से वो अपनी कंडी मतलब ओरिजिनल फॉर्म में आएगा, तो पी क्यू एच टू से पी क्यू बनेगा। तो जो इसके एच आयन है वो किस में आएंगे? ल्यूमन में, और इलेक्ट्रॉन जो ट्रांसपोर्ट होंगे वो साइटोक्रोम बी सिक्स एफ से होते हुए वो जाएंगे प्लास्टोसाइनिन। लाइट रिएक्शन और डार्क रिएक्शन में यही चीज़ें तो हैं, तो इसको बस इस तरीके से इन्होंने शो कर रखा है। तो इसमें क्या होता है कि जब ये लाइट फोटॉन्स को गेन कर रहा है तो यहाँ पर वाटर का हाइड्रोलिसिस है, क्योंकि इसके पास कैटलिस्ट होता है मैग्नीज आयन, क्लोराइड आयन और कैल्शियम आयन, ये कैटलिस्ट होते हैं, इनकी प्रेजेंस से वाटर का hydrolysis half O two plus H ion. तो एक तरफ से तो एच आयन प्रोड्यूस हो रहा है वाटर के हाइड्रोलिसिस से, और दूसरी तरफ से ये पी क्यू जो होता है, ये पी क्यू ये यहाँ से एच आयन को स्ट्रोमा से लेकर वो भी ल्यूमन में डाल रहे हैं। तो स्ट्रोमा में तो हर तरीके से एच आयन कम हो रहे हैं और ल्यूमन में एच आयन बढ़ रहे हैं, जिसकी वजह से ल्यूमन के अंदर क्या क्रिएट होता है, प्रोटॉन ग्रेडियंट। और प्रोटॉन ग्रेडियंट क्रिएट होगा तो हाई इलेक्ट्रोपोटेंशियल, मतलब यहाँ पर ग्रेडियंट हो जाएगा। इसको अब क्योंकि यहाँ पर पीएच का एकदम चेंज होगा तो जिसकी वजह से इस प्रोटॉन ग्रेडियंट को ब्रेक करना है। और प्रोटॉन ग्रेडियंट को ब्रेक करने का क्या मतलब है कि यहाँ से एच आयन को कम करना है। तो एच आयन डायरेक्ट मेम्ब्रेन से नहीं जा सकते क्योंकि ये मेम्ब्रेन एच आयन के लिए इम्परमिएबल है। इसके लिए इस मेम्ब्रेन पर जैसे माइटोकॉन्ड्रिया में F naught F one particle होते हैं, उसी तरीके से इसमें कपलिंग फैक्टर है। ये C F naught F naught base होता है, एफ वन हेड होता है, C F naught C F one, जो एफ नॉट बेस है वो ट्रांस मेम्ब्रेन चैनल बन रहा है। इसके लिए एच आयन के लिए क्या बन रहा है, ये ट्रांस मेम्ब्रेन चैनल, और उसमें से एच आयन होके, और जो एफ वन है, एट, एफ वन के पास एटीपी सिंथेटेज एंजाइम भी है, क्योंकि जो ये एच आयन यहाँ से निकलेंगे तो एंजाइम में एच आयन पहले फिक्स होंगे और जब उसमें से होकर निकलेंगे तो एनर्जी रिलीज करेंगे, और एनर्जी रिलीज होने पर एडीपी जो स्ट्रोमा में है वो फॉस्फेट को लेकर किसका फॉर्मेशन करेगा, एटीपी। तो इस तरीके से ल्यूमन में से एच आयन यहाँ पर फिर स्ट्रोमा में आ गए। यहाँ पर तो तुम देख रहे हो कि भाई पी क्यू एच टू से जब पी क्यू बनेगा तो एच आयन यहाँ आ गए, और इलेक्ट्रॉन जो है cytochrome B six F complex से होते हुए प्लास्टोसाइनिन, प्लास्टोसाइनिन से होते हुए पी एस वन में गए, पी एस वन मतलब सेवन हंड्रेड, फिर फेरिडॉक्सिन में गए, intermediate product F N R है, वहाँ पर N A D P इन इलेक्ट्रॉन्स को, क्योंकि इलेक्ट्रॉन जा रहे हैं तो इन इलेक्ट्रॉन्स को किसने ले लिया, एन ए डी पी, और एच आयन को किस कहाँ से ले लिया, स्ट्रोमा से, और ये बना दिया N A D P H plus H ion. तो हर तरीके से स्ट्रोमा में एच आयन कम हो रहे हैं, ल्यूमन में एच आयन बढ़ रहे हैं। ल्यूमन में एच आयन को कम करने के लिए C F naught C F one particle help करते हैं, और दो एच आयन जब यहाँ से रिलीज होते हैं तो थ्री ए टी पी का फॉर्मेशन होता है। ध्यान रखना, जब दो एच आयन, क्योंकि सी एफ नॉट इसके लिए ट्रांस मेम्ब्रेन चैनल कहीं से भी एच आयन बाहर नहीं जा सकते, क्योंकि सारी मेम्ब्रेन जो है वो इसके लिए कैसी होती है, एच आयन के लिए इम्परमिएबल। तो ये ट्रांस मेम्ब्रेन चैनल बन रहे हैं, सी एफ नॉट में से होकर जब हेड में जाते हैं, हेड के पास एटीपी सिंथेटेज एंजाइम है, और उसमें से जब ये निकलेंगे तो एनर्जी रिलीज होती है, एडीपी उस एनर्जी को लेकर एटीपी फॉर्मेशन करेगा। प्रोसेस क्योंकि लाइट की प्रेजेंस में हो रही है इसलिए इसको कहा जाता है यहाँ पर मतलब फोटोफॉस्फोरिलेशन, एटीपी का फॉर्मेशन। पीटर मिटकेल ने इसको डिस्कवर किया था, और ये थ्योरी क्या कहलाती है, केमी ऑस्मोटिक थ्योरी। ठीक है, बहुत Important questions हैं ये सारे जितने मैं इसमें दे रही हूँ अब सीरीज़ में, सब क्वेश्चन को एनुअल एग्जाम के लिए, सब बच्चे एनुअल एग्जाम के लिए, बाकी कभी भी एग्जाम 11th class के लिए सब Important questions है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन जो मैंने इसमें मतलब पूछा हुआ है यहाँ पर, अगला क्वेश्चन है एम्फीबॉलिक पाथवे। देखो एम्फीबॉलिक पाथवे का क्या मतलब है? एम्फीबॉलिक पाथवे अभी तक सब बच्चों ने ये सुना है कि रेस्पिरेशन की प्रोसेस है, और रेस्पिरेशन की प्रोसेस में C six H twelve O six plus six O two is equal to six C O two plus six H two O plus energy. मतलब तुम्हें ये मालूम है कि respiration is a catabolic pathway. केवल कैटाबॉलिक पाथवे का सबको मालूम है कि respiration is a catabolic pathway. पर दूसरी तरीके से समझो कि मान लिया ग्लूकोज का मॉलिक्यूल है, C six H twelve O six का मॉलिक्यूल है ये, और ग्लाइकोलाइसिस की साइकिल हुई, ग्लाइकोलाइसिस, और ग्लाइकोलाइसिस की साइकिल के बाद ये किस में कन्वर्ट हो गया? Pyruvic acid. जब पायरुविक एसिड ये क्रेब्स में गया तो ये कन्वर्ट हुआ पहले, जब क्रेब्स साइकिल स्टार्ट होगी, एसिटिल कोएंजाइम ए, और ये पूरी की पूरी जब साइकिल चलेगी, acetyl coenzyme A last product oxaloacetic acid होता है इसका, ऑक्सैलोएसिटिक एसिड, इससे रिएक्शन करके ये सिट्रिक एसिड ये बनाएगा, citric acid, cis aconitic acid, isocitric acid. यहाँ पर अभी मैं पूरा नहीं लिख रही हूँ, क्रेब्स की मैंने पूरी वीडियो डाली हुई है। Isocitric acid, oxalosuccinic acid, alpha ketoglutaric acid, succinyl coenzyme A, succinic acid, fumaric acid, malic acid और फिर से ऑक्सैलोएसिटिक एसिड। तो यहाँ पर ये क्रेब्स चल रहा है। मान लिया पायरुविक एसिड से एसिटिल कोएंजाइम ए बनना, और एसिटिल कोएंजाइमों को तुरंत ऑर्डर मिल गया कि बॉडी के अंदर पायरुविक एसिड कम हो गया, सेल्स के अंदर कम हो गया है, वापस ये पायरुविक एसिड बनाना है, तो यहाँ से ये विड्रॉ कर देगा। फिर उसके बाद ये सिंथेटिक फेज में चला गया, तो इसका मतलब ये कै-, ये जो पहले कैटाबॉलिक प्रोसेस चल रही थी तो ये किस फेज में चला गया? एनाबॉलिक। बहुत सारी चीज़ें हैं, अल्फा कीटोग्लूटेरिक एसिड है, अल्फा कीटोग्लूटेरिक एसिड को मतलब यहाँ पर यहाँ तक बन गया और इसको एकदम ऑर्डर मिला कि इसको कोई फैटी एसिड बनाना है, तो यहाँ से इसने विड्रॉ कर दिया और विड्रॉ करके सिंथेटिक फेज में चला गया, यानी कि एनाबॉलिक। तो कहने का हमारा मतलब ये है कि रेस्पिरेशन एक कैटाबॉलिक पाथवे है और एनाबॉलिक पाथवे भी है, इसलिए इसको क्या बोला जाता है? एम्फीबॉलिक पाथवे। ठीक है, तो इस वीडियो में इतना ही। ओके बेटा, थैंक यू।